गैर जहरीले सांप को भी ज़्यादा से ज़्यादा फन फैलाना चाहिए। जहर हो ना हो, बड़े फन का फैलाव भी तो खौफ की ही अलामत होता है। इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने कितने मंसूबे शुरू किए। फ़र्क इससे पड़ता है कितने मंसूबे आपने मुकम्मल किए। इल्म वालों को लोग इज़्ज़त देते हैं, हर जगह उनकी पूजा होती है, वो दूसरों को नफ़ा पहुंचाते हैं। सीखना हर जगह ही इबादत शुमार होता है। जैसे सिर्फ एक जलता हुआ सूखा दरख्त पूरे जंगल को जाला देता है, सिर्फ एक बुरी औलाद भी पूरी फैमिली को तबाह कर डालती है। सिर्फ एक ही अच्छी औलाद, इल्म और अच्छे अखलाक वाली, पूरी फैमिली को रोशन कर देती है, जैसे चांद रात को। जैसे एक अच्छी किस्म का दरख्त अपने खुशबूदार फूलों की खुशबू से सारे जंगल को महका देता है, एक अच्छी औलाद भी पूरी फैमिली को महका देती है। अच्छी सिफात वाला एक बेटा भी काफ़ी है, बगैर किसी खूबी के सौ भी हों तो किस काम के। आसमान में खरबों सितारे हैं, मगर रात को सिर्फ चांद ही रोशन करता है। सांप, बादशाह, जंगली दरिंदा, धाबूरी, बच्चा, दूसरों का कुत्ता और बेवकूफ़, ये सात लोग अगर सो रहे हों तो कभी ना जगाएं। तालिब इल्म, नौकर, मुसाफिर, भूखा शख्स, खौफज़दा शख्स, खजांची और दरबान, ये सात लोग अगर सो रहे हों तो इन्हें लाजमी जगा दें। एक फ़िक्रा या आधा या आधे का भी आधा या भले एक हर्फ ही सही पढ़ना चाहिए कि बगैर सड़के, बगैर पढ़े, बगैर नेकी के काम के कोई दिन भी नहीं गुजरना चाहिए। बदकार बीवी, जाली दोस्त, चुगलखोर नौकर लाजमी मुसीबत लाते हैं। जैसे सांप के साथ रहना यकीनी मौत ही लाता है। बीवी वहीं जाती हैं जहां उसका शोहर होता है। अपना फोकस इल्म पर रखें, दौलत खुद ही आ जाएगी। बच्चे के मुंह से भी कोई समझदारी की बात निकल जाए, दाना उसे ज़ाया नहीं करता। जब किसी काम के लिए जहन में खाका बना लिया जाए तो हिकमत अमली के तौर पे उसे अल्फाज में ज़ाहिर नहीं करना चाहिए, ताकि गैर महसूस अंदाज में नहीं काम कर लिया जाए। जैसे तालिब इल्म तालीम मुकम्मल करके अपना रास्ता लेता है, जैसे जानवर जाले हुए जंगल छोड़ देते हैं। इंसान को भी चाहिए कि जिस मकसद के लिए कोई ठिकाना, उहदा या कुर्सी हासिल करता है, मकसद पूरा होते ही उसे छोड़ दे। ये उसकी हिकमत की निशानी है। तकरीर मौका के मुताबिक, मोहब्बत जलाल के मुताबिक, गुस्सा अपनी ताकत के मुताबिक। ये तीन चीज़ें जो जानता है, इल्म वाला है।
याद रहे, आसमानी बिजली की आवाज़ स्ट्राइक के बाद आती है। जंग इस पर नहीं होते कि सही कौन है, बल्कि अक्सर इस पर होती हैं कि रह कौन गया है। नेक शख्स सिर्फ खाने की नेमत पर ही मुतमईन हो जाता है, मोर बादलों की गर्ज पर मुतमईन वाली दूसरों की खुशहाली पर खुश। जबकि शैतान सिर्फ खबीस फितनागर दूसरों की मुसीबत पर खुश होता है। रथ को पांच हाथ के फासले पर, घोड़े को दस हाथ, हाथी को हजार हाथ के फासले पर रखना चाहिए, जबकि एक शैतान सिर्फ फितनागर आदमी को मुल्क से ही निकाल कर छोड़ना चाहिए। बिल्कुल कोरा ज़मीर अमूमन याददाश्त की खराबी की अलामत होता है। जादूगर आपको इंतखाब के लिए कई चॉइसेस देगा, मगर आप चुनते वही हैं जो जादूगर चाहता है। कोयल की खूबसूरती उसकी सुरीली आवाज़ में है, औरत की खूबसूरती अपने शोहर की वफादारी में, बदसूरत आदमी की खूबसूरती उसके इल्म में और ताकतवर की खूबसूरती मुआफ कर देने में है। कर्ज पर कर्ज चढ़ाता बाप दुश्मन है, बदकार माँ दुश्मन है, खूबसूरत बीवी दुश्मन है, अनपढ़ जाहिल बेटा दुश्मन है। पानी का एक कतरा बाकायदगी से गिरता रहे तो घड़ा भर जाता है। तमाम इल्म, रास्तबाजी और दौलत का भी यही हिसाब है। एक दूरंदेश और ज़हीन शख्स मुसीबतों का मुकाबला कहीं ज़्यादा मुअस्सिर तरीके से कर सकता है, बनिस्बत उस मुहलिक काहिल के जो बिलाखिर अपनी कोताह नज़री और बेअमली की वजह से तबाह हो जाता है। अहमक को खुद से बहुत दूर रखना चाहिए, क्योंकि वो दो टांगों वाला हैवान ही होता है जिसकी नामाकूल तेज धार बातें अनदेखे कांटों की तरह चुभती हैं। आज़ाद मुआशरा वो होता है जहां गैर मकबूल होना भी महफूज हो। आज़ादी इजहार के साथ लेकिन न सुनने की आज़ादी भी होती है। एक गुआड़ हाथी को कंट्रोल कर सकता है, हाथ का थप्पड़ घोड़े को, लाठी सींग वाले जानवरों को, मगर एक फसादी खबीस फितरत आदमी को सिर्फ तलवार वाला हाथ ही कंट्रोल कर सकता है। एक गोड़ हाथी के वसी जिस्म को कंट्रोल कर लेता है तो क्या गोड़ हाथी से बड़ा होता है? एक दिया पूरे कमरे को रोशन कर देता है तो क्या वो कमरे या अंधेरे से बड़ा होता है? बिजली की एक करक से पहाड़ के टुकड़े हो जाते हैं तो क्या एक करक पहाड़ से बड़ी होती है? नहीं, बल्कि ताकत अजमत में होती है। महज़ वुसअत में कुछ नहीं रखा। कारोबार का सुनहरी उसूल ये है कि बोलने से पहले दो बार सोचें। यही वजह है कि एक टेलर को भी शागिर्दी के दौरान नसीहत की जाती है कि मापो दो बार, काटो एक बार। एक अच्छा लीडर खूब जानता है कि पुरअज़्म मुलाजमीन ही कोई कंपनी चला सकते हैं और मुतमईन सारफीन ही अच्छा बिजनेस लाते हैं।
अच्छी बीवी वो है जो अपने शौहर की सुबह मान की तरह खिदमत करे, दिन को बहन की तरह मोहब्बत करे और रात को तवाइफ की तरह खुश करे। अपने काम की हमेशा मनसूबाबंदी करें, फिर उस मनसूबाबंदी पर अमल करें। मेहमान सिर्फ तभी अहम होता है जब उसका क़याम मुख्तसर हो। अगर वो बिना हिचकिचाहट और बेशर्मी से क़याम बढ़ाता है तो ये बेअदबी है। जैसे तवाइफ गरीब को छोड़ देती है, अवाम शिकस्त खुर्दा बादशाह को, परिंदे सूखे दरख्तों को, वैसे ही मेहमान को भी जो कुछ पेश किया जाए खाकर उसकी तारीफ करे और रुखसत हो जाए। गुरु वो होता है जो आपको दुनियावी और रूहानी दोनों लिहाज से दाना बनाना चाहता है। जैसे मेहनती आदमी भूखा नहीं रहता, जो खुदा को याद रखता है कम ही गुनाह करता है। पुरअमन तबीयत का आदमी झगड़े नहीं करता, वैसे ही चौकस आदमी को कोई खौफ नहीं होता। हर पहाड़ में हीरे नहीं होते, हर हाथी के सर में मोती नहीं होते, हर जगह अच्छे लोग नहीं होते, हर जंगल में संदल नहीं उगते। हीरे पाँव में भी लुढ़कते मिलते हैं, गिलास सरों पे रखे भी, लेकिन खरीदो फरोख्त के बाजार में हीरा हीरा होता है, जबकि गिलास महज एक शीशा। बादशाह की ताकत उसकी बहादुरी में होती है, आदमी की ताकत उसके इल्म में, औरत की ताकत उसकी खूबसूरती, जवानी और शीरी गुफ्तगू में होती है। बादशाह की बीवी, उस्ताद की बीवी, आपकी बीवी की माँ और आपकी अपनी माँ, हमेशा याद रखी ये पांच औरतें आपकी माएँ हैं। जैसे ताकत से आरी आदमी सन्यासी बन जाता है, कंगाल आदमी ब्रह्मी बन जाता है, बीमार आदमी खुदा का बंदा बन जाता है, बूढ़ी होकर हर औरत ही शोहर की वफादार बन जाती है। इंसान अकेला पैदा होता है, अकेला ही मरता है। वो अपनी अच्छी बुरी किस्मत का अकेला ही सामना करता है और जन्नत या जहन्नुम जहां भी जाए अकेला ही जाता है। इंसान अमाल से अजीम बनता है, किसी अजीम के घर पैदाइश से नहीं। इंसान किसी नोबल फैमिली में पैदा हो सकता है, वो दुनिया का सबसे खूबसूरत मर्द हो सकता है, लेकिन अगर वो इल्म के मैदान में बड़ा ज़ीरो है तो वो उस फूल की तरह है जिसकी कोई महक नहीं होती। उसकी ज़िंदगी की भी कोई महक नहीं होती। जिस आदमी के मुंह को हर वक्त जुलाब लगे रहते हों उसका अंजाम बहुत बुरा होता है, चाहे वो बदहाज़मी से हो या फिर फांसी से। जिस शख्स का ना कोई मजहब हो, न उसमें रहम हो, उसे मुस्तारद कर दी। जिस उस्ताद के पास कोई इल्म ना हो उसे मुस्तरद कर दी। जिस बीवी का ओढ़ना बिछोना हर वक्त बस ताने हो उससे और बेमुरव्वत रिश्तेदारों से फासला ही बेहतर है। एक मैनेजर भी अगर काम को महज टास्क नहीं सीखने का मौका समझे तो कंपनी का मालिक बन सकता है।
आपको ज़ालमाना हद तक का राजबाज नहीं होना चाहिए। जैसे सीधे दरख्त पहले काटे जाते हैं, सीधे लोगों की ढिबरी भी पहले टाइट की जाती है। मुहतात, होशियार और बाखबर शख्स बेखौफ होता है, उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। खूबसूरती और मेकअप को अहमियत देने वाला हवस परस्त होता है। जिस जगह इंसान के लिए कोई इज्जत ना हो, आमदान, रोजगार के ज़राए ना हो, खैर खा दोस्त रिश्तेदार ना हो, सीखने और तलीम के मवाक़े ना हो, ऐसी बेकार जगह को फ़ौरन छोड़ देना चाहिए।